इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने जा रहे हैं हिस्ट्री ऑफ English literature के अंदर पोस्ट मॉडर्न एज को। हम पोस्ट मॉडर्न एज और पोस्ट मॉडर्न टाइम पीरियड को डिस्कस करेंगे। पोस्ट मॉडर्न पीरियड ये 1945 से स्टार्ट हुई after the end of World War Second, और ये अभी भी यानी कि टिल प्रेजेंट ये पोस्ट मॉडर्न पीरियड कहलाता है। आल्दो ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी है, लेकिन ट्वेंटी सेंचुरी लिटरेचर के में जो द पोस्ट मॉडर्न पीरियड है उसी वही अभी तक कंटिन्यू चल रहा है और इसी के अंदर यानी कि ये मॉडर्न मॉडर्निज्म की आफ्टर मॉडर्निज्म का जो दौर चल रहा है। ये पीरियड जो है वो मिड मिड ट्वेंटी और लेट ट्वेंटी सेंचुरी पर मुश्तमिल है और ये एज सेकंड वर्ल्ड वार से बाद के ईयर्स पर मुश्तमिल है। सेकंड वर्ल्ड वार के बाद इंग्लैंड की इकोनॉमिकल पावर बिल्कुल ख़त्म हो जाती है और अमेरिका इस दुनिया की नई सुपर पावर बन जाता है। इसके बाद तमाम दुनिया के मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के दरमियान कोल्ड वार स्टार्ट हो जाती है। ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट और न्यूक्लियर डिस्ट्रक्शन बहुत कॉमन हो जाता है। इस टाइम पीरियड यानी 1945 के दौरान ही यूएसए ने जापान पर एटॉमिक बॉम्बिंग की, टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट होने लगी और साथ ही स्पेस एक्सप्लोरेशन पर भी काम होने लगा और लोगों ने इस हलचल भरी लाइफ को एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया। लोगों ने मटीरियलिस्टिक लाइफ को अंडरस्टैंड करना शुरू कर दिया। लिटरेरी वर्क्स के मीनिंग्स, मल्टीपल मीनिंग्स निकाले जाने लगे। मसलन लोग ये समझे थे कि एक पोम या किसी आर्ट वर्क के मीनिंग एंडलेस हो सकते हैं, जिन्हें पहले से प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता, क्योंकि लोगों की जो थिंकिंग कैपेसिटी है वो एक्सपेंड हो चुकी थी। पोस्ट मॉडर्न एज में हमें कॉलोनियलिज्म का कल्चर भी नज़र आता है। इसमें कॉलोनाइज्ड पीपल और लैंड्स पर होने वाले कॉन्सिक्वेंसेस पर फोकस जो है वो करना होता था, जो कि किसी भी माइग्रेशन के रिज़ल्ट में सामने आती थी। पोस्ट कॉलोनियलिज्म मीन्स को एक कल्चर लेगेसी के तौर पर स्टडी किया जाने लगा, जो कि आहिस्ता आहिस्ता बहुत पॉपुलर हो गया। अब लिटरेरी करैक्टरिस्टिक्स देखें, यानी पोस्ट मॉडर्न एज को हम एज ए लिटरेचर के with eyes of with the lens of literature को एज ए लिटरेचर देखें तो पोस्ट मॉडर्न एज में 1968 में थिएटर एक्ट को पास किया गया, जिसकी वजह से स्टेज को स्टेज की फील्ड को फ्लरिश किया गया और इस दौरान बहुत ही फेमस प्ले राइट भी नज़र आए। एक और थिएटर की लिटरेरी मूवमेंट भी इंट्रोड्यूस करवाई गई, जिसे थिएटर ऑफ द अब्सर्ड कहा जाता है। ये ब्रिटेन में सैमुअल बेकेट और हेरल्ड पिंटर के ज़रिए जो है वो शुरू की गई। इन मशहूर प्ले राइट्स ने अल्बर्ट कैमस की थ्योरी को फॉलो किया, जो इसने अपने एक work the myth of Sisyphus में प्रेजेंट की थी। इस ऐसे में सिसिपस के करैक्टर के थ्रू एक कॉमन मैन कोई स्ट्रगल को रिप्रेजेंट किया जाता है। थिएटर ऑफ अब्सर्ड में होने वाले प्लेज और एक्शंस की कोई प्रॉपर एंडिंग नहीं होती थी। इस प्ले में टाइम और प्लेस भी क्लियर नहीं होते थे, इवन के ये लैक ऑफ लॉजिक होते थे। डायलॉग्स के दौरान लॉन्ग पॉज दिए जाते थे।
वर्ल्ड वार टू के बाद ब्रिटेन में एंग्री यंग मैन थिएटर की मूवमेंट, लिटरेरी मूवमेंट भी स्टार्ट हुई। इसमें होने वाले प्लेस में सोशल इनइक्वालिटी को फोकस किया जाता था। इन प्लेस में लोअर क्लास लोगों को फ्रस्ट्रेशन को प्रेजेंट किया जाता था। जॉन ऑसबॉर्न ने इस दौरान एक फेमस प्ले लिखा, look back in anger. 1950 से 1960 के दौरान अमेरिका में जो है वो कन्फेशनल पोइट्री जैसी लिटरेरी मूवमेंट भी इमर्ज होती नज़र आई। इस पोइट्री में पोइट अपने पर्सनल कन्फेशन का जिक्र किया करते थे। इन पोम्स में divorce, sexual abuse, depression, death जैसी थीम्स को यूज़ किया जाता था। सिल्विया प्लाथ, रॉबर्ट लॉयल और एनी सेक्सटन इस एज के फेमस पोइट्स रहे। इसके अलावा एक और अहम जो फीचर ये था कि डिफरेंट जॉनरास को कंबाइन करके एक यूनिक किस्म का नैरेटिव तैयार किया जाता था जिसे पैस्टिश कहते हैं। फॉर एग्जांपल विलियम एस ब्रॉ ने साइंटिफिक फिक्शन और डिटेक्टिव फिक्शन को कंबाइन करके काम किया और इस मूवमेंट को प्रीवियस वर्क से इंस्पायर होकर लिखा। अनदर थिंग अगर हम इस करेक्टरिस्टिक्स देखें इस एज की, कि अनदर थिंग ये थी कि सिमिलर और रिलेटेड लिटरेरी वर्क्स को जो है वो इंटरकनेक्ट करके कुछ न्यू क्रिएशन की जाती थी, जैसे हम इंटरटेक्सुअलिटी कहते हैं। जॉन राइस की लिखी गई नावल जो कि उसकी एक क्लासिक एग्जांपल वाइड सारगासा सी और इस टर्म यानी इंटरटेक्सुअलिटी को सबसे पहले जूलिया के थ्रू मुतारफ़ करवाया गया था। इसके अलावा मेटाफिक्शन जैसी मूवमेंट भी इस पीरियड में इंट्रोड्यूस हुई। Metafiction is an art of writing about writing. For example author अपने रीडर को कंटिन्यूसली ये रिमाइंड करवाता है कि वो एक फिक्शनल वर्क को पढ़ रहे हैं। टेड ह्यूज़ एक पोइम, उनकी एक पोइम है थॉट फॉग्स, ये लिखी थी जिसमें पोइट्री लिखने के प्रोसेस को एक्सप्लेन किया गया है। उसके बाद another literary features of this period was temporal distortion. ये एक नरेटिव मेथड है जिसमें नॉन लीनियर टाइमलाइन को यूज़ किया जाता है। इस तरह के वर्क्स में स्टोरी का कोई जो है वो क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस नहीं होता था। Catch twenty two by Joseph Heller इस फीचर की एक परफेक्ट एग्जाम्पल है। Post Modern एज में मैजिक रियलिज्म का इस्तेमाल भी किया जाता है। ये एक तरह की फिक्शन होती है जिसमें रियल वर्ल्ड के साथ साथ ऑथर कुछ मैजिकल एलिमेंट्स भी इस्तेमाल करता है। मैजिक रियलिज्म एक एक तरह से कह सकते हैं फैंटेसी और रियलिटी के दरमियान मौजूद एक लाइन का काम करती है। इसकी अगर हम क्लासिकल एग्जांपल लें तो Midnight Children by Salman Rushdie और one hundred years of solitude by Gabriel Garcia Marquez.
Is a combination of fact and fiction. ये मूवमेंट ज़्यादातर हिस्टोरिकल नॉवेल्स में इस्तेमाल की जाती है जब राइटर कुछ एक्चुअल इवेंट्स को डिपिक्ट करता है तो साथ ही कुछ फिक्शनल इवेंट्स भी जो हैं वो स्किलफुली इसमें ऐड कर देता है। मेजर राइटर की बात करें एंड उनके वर्क्स की बात करें तो इस एज में फेमस जो पोइट्स थे वो जो सेमुअस हैंडी हैं जो 1939 में पैदा हुआ और 2013 में उनकी डेथ हो गई। ये एक आयरिश पोइट थे और इसे 1995 में लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ भी मिला। उनके नोटेबल वर्क्स की बात करें तो death of naturalistic 1966, north 1975, field work 1979 और डिस्ट्रिक्ट एंड सर्कल जिसे 2006 में उन्होंने लिखा। नेक्स्ट जो पोइट हैं वो टेड ह्यूज़ हैं। ये 1930 में पैदा हुआ और 1998 में उनकी डेथ हो गई। ये एक इंग्लिश पोइट, ट्रांसलेटर और चिल्ड्रन राइटर थे और ट्वेंटी सेंचुरी के ग्रेटेस्ट राइटर में उनका काउंट होता है। उनकी अगर नोटेबल वर्क की बात की जाए तो the hawk in the rain 1957, crow 1970 और टेल्स फ्रॉम ओविड 1997 शामिल हैं। उसके बाद फिलिप लर्किन ये जो हैं वो एक इंग्लिश पोइट थे जो 1922 में पैदा हुए और 1985 में उनकी डेथ हो गई। ये एक इंग्लिश पोइट, नॉवलिस्ट और लाइब्रेरियन थे। उनके अगर फेमस वर्क की बात की जाए तो the north ship जिसे उन्होंने लिखा था 1945 में। उसके बाद जिल नॉवल है 1946 में लिखा था, a girl in winter 1947 और हाई विंडो 1974। अगर हम ये तो पोइट थे, अगर हम फेमस प्ले राइटर की बात करें जो इस दौर में फेमस हुए और उन्होंने अपने वर्क के थ्रू जो है वो इस एज को रिप्रेजेंट किया, तो सैमुअल बेकेट जो थे वो फर्स्ट प्ले राइट थे। 1906 में वो पैदा हुए और 1989 में उनकी डेथ हो गई। ये एक Irish novelist, playwright, short story writer, theatre director, poet और लिटरेरी ट्रांसलेटर थे। इन्होंने फ्रेंच और फ्रेंच और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में लिखा। उनके अगर फेमस वर्क की बात की जाए तो मर्फी जिसे 1938 में लिखा, वेटिंग फॉर गॉडोट ये एक अब्जर्ड प्ले था 1953, ये फादर ऑफ अब्जर्डिज्म यानी अब्जर्ड थिएटर इन्होंने मुतारफ़ करवाया था, तो ये फादर ऑफ अब्जर्डिज्म भी कहलाते हैं, इनको कहा जाता है। एंड गेम एक प्ले है, वन एक्ट प्ले है जिसे 1957 में उन, उन्होंने लिखा। उसके बाद हैप्पी डेज एक प्ले है उनका, वो भी उन्होंने जो है वो इस एज के दौरान लिखा। उसके बाद जो नेक्स्ट राइटर हैं वो जॉन ऑब्सोन हैं। ये एक इंग्लिश प्ले राइटर हैं, 1929 में पैदा हुए और 1994 में उनकी डेथ हो गई। ये एक English playwright, screen writer और एक्टर थे। इसके अलावा वो एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी थे।
उनकी अगर नोटेबल वर्क्स की बात की जाए तो लुक बैक इन एंगर 1956 और द एंटरटेनर 1957। उसके बाद जो नेक्स्ट राइटर हैं वो हेरोल्ड पिंटर हैं, 1930 में पैदा हुए और 2008 में उनकी डेथ हो गई। ये एक British playwright, director, screen writer, actor थे। 2005 में नोबेल प्राइज़ भी मिला इनको। इसके अलावा भी कई अवार्ड इन्होंने हासिल किए। उनके अगर नोटेबल वर्क्स की बात की जाए तो द रूम इसे 1957 में लिखा था, बर्थडे पार्टी 1957, the lover 1962, the new world order 1991 and many more. Next जो और नेक्स्ट जो राइटर हैं वो द स्टॉफर्ड हैं, जिस जो 1937 में पैदा हुए और स्टिल वो प्रेजेंट हैं। ये एक प्ले राइटर, स्क्रीन राइटर हैं और उनकी एज इस वक्त 84 ईयर है। उन्होंने ड्रामेटिक कॉमेडी पर ज़्यादा प्लेज लिखे। उनके अगर वर्क्स की बात की जाए तो a walk on water 1964, Lord Malquist and mister Man 1966 और द गैम्बलर्स 1965। फेमस नॉवलिस्ट की बात की जाए इस एज के, Post Modern एज की, तो ब्रैम स्टॉकर, ये 1847 में पैदा हुए और 1912 में इनकी डेथ हो गई। ये एक आयरिश ऑथर हैं। इन्होंने रोमांटिक फिक्शन पर नॉवेल्स लिखे। इन्होंने डार्क रोमांटिसिज्म को ये मूवमेंट स्टार्ट की। इनका सबसे फेमस नॉवल जो कि एक हॉरर नॉवल है ड्रैकुला 1897 में आया और ये ड्रैकुला का करैक्टर आज भी कई हॉरर प्लेज में और नॉवेल्स में यूज़ किया जाता है। फॉर इशरवुड, ये 1904 में पैदा हुए और 1986 में उनकी डेथ हो गई। ये एक Anglo American novelist, playwright, autobiographer और स्क्रीन राइटर थे। उनके अगर वर्क की बात की जाए तो बर्लिन स्टोरीज 1935 और goodbye the to Berlin 1939, a single man Christopher and his kind. तो उसके बाद जो नेक्स्ट राइटर हैं, जो ऑथर हैं, विलियम गोल्डिंग्स हैं। ये 1911 में पैदा हुए और 1993 तक इनका दौरानिया था। ये एक ब्रिटिश नॉवलिस्ट, प्ले राइट और पोइट थे। 1983 में लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ हासिल किया। नोटेबल वर्क्स जो हैं लॉर्ड ऑफ फ्लाइज 1954 और राइट्स ऑफ पासेज 1980। फेमस नेम्स की बात की जाए कि जो Post Modern literature में आए, जिन्होंने अपने वर्क्स लिखे और फेमस हुए, क्योंकि हम सबको तो डिस्कस नहीं कर सकते वन बाय वन और उनकी, क्योंकि बहुत ज़्यादा राइटर्स और पोइटिस्ट और, और प्ले राइटर, नॉवलिस्ट आए इस एज के अंदर। तो अब मैं नाम डिस्कस कर रहा हूँ तो J R R Tolkien, Jeanette Winterson, Somerset Kingsley, J K Rowling, John Fowles, Angela Carter और Muriel Spark, Roy Fuller and many more famous name are also included in the post modern period. तो ये थी twenty century English literature. Twenty century English literature के अंदर हमने चार मेन पीरियड को डिस्कस किया, जो कि Edwardian period, Georgian period, modern literature and post modern literature पर एग्जिस्ट करता है, जिसके अंदर टू वर्ल्ड वॉर के इवेंट्स भी हुए और वुमेंस को फर्स्ट दफ़ा ब्रॉडकास्ट करने का मौका मिला। तो ये थी post modern post modern modern literature और ट्वेंटी सेंचुरी Literature. और ट्वेंटी सेंचुरी Literature जो है वो टिल now exist कर रहा है और राइटर जो हैं वो इसके अंदर हर तरह की लोग, क्योंकि लोग जो हैं वो ऑथेंटिक रीजन्स पे बेस करने लग गए हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आ गया है, तो हिस्ट्री के इवेंट्स को भी डिस्कस किया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और मेरी ये कोशिश आपको पसंद आई होगी। इजाज़त दीजिए, शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।